प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज 5 जून है, जिसे विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। आइए जानते हैं इसका क्या महत्व है और हमारी इसमें क्या भूमिका है। विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून 2020। विश्व पर्यावरण दिवस का इतिहास। विश्व पर्यावरण दिवस की घोषणा संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा मानव पर्यावरण के संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के अवसर पर 1972 में हुई थी। हालाँकि यह अभियान सबसे पहले 5 जून 1973 को मनाया गया। यह प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है और इसका कार्यक्रम विशेष रूप से संयुक्त राष्ट्र द्वारा घोषित किए गए वार्षिक विषय पर आधारित होता है। जीवन को बेहतर और अधिक प्राकृतिक बनाने के लिए पूरे विश्व भर में पर्यावरण में कुछ सकारात्मक बदलाव लाने के लिए विश्व पर्यावरण दिवस अभियान की स्थापना की गई। आजकल पर्यावरण का मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा है, जिसके बारे में सभी को जागरूक होना चाहिए और इस परेशानी का सामना करने के लिए अपने सकारात्मक प्रयासों को करना चाहिए। प्रदूषण और ग्लोबल वार्मिंग से युक्त वातावरण में सकारात्मक बदलावों को लाने के लिए विद्यार्थियों के रूप में किसी भी देश के युवा सबसे बड़ी उम्मीद है। विश्व पर्यावरण दिवस एक अभियान है जो प्रत्येक वर्ष 5 जून को विश्व भर में पर्यावरण के नकारात्मक प्रभावों को रोकने के लिए लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए मनाया जाता है। इस अभियान की शुरुआत करने का उद्देश्य वातावरण की स्थितियों पर ध्यान केंद्रित करने और हमारे ग्रह पृथ्वी के सुरक्षित भविष्य को सुनिश्चित करने के लिए पर्यावरण में सकारात्मक बदलाव का भाग बनने के लिए लोगों को प्रेरित करना है। विश्व पर्यावरण दिवस पर आयोजित की जाने वाली विभिन्न गतिविधियाँ। विश्व पर्यावरण दिवस कार्यक्रम भारत में विशेष रूप से स्कूलों और कॉलेजों में विभिन्न गतिविधियों के माध्यम से मनाया जाता है। विद्यार्थियों के मध्य जागरूकता पैदा करने के लिए अध्यापक कुछ प्रभावी कार्यक्रमों के आयोजन की योजना बनाते हैं, जैसे निबंध लेखन, भाषण देना, शिक्षा, विषय चर्चा, स्लाइड शो, क्विज प्रतियोगिता, कला प्रतियोगिता, बैनर प्रदर्शन, सेमिनार, संगोष्ठियों, निर्धारित विषयों पर कार्यशालाएँ, चित्रकला प्रतियोगिता, संबंधित विषय पर व्याख्यान, थीम पर आधारित प्रदर्शन, फ़िल्म शो, कथन लेखन आदि। हमारे वातावरण की सुरक्षा के संदर्भ में विद्यार्थियों को सकारात्मक गतिविधियों के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। तो प्यारे बच्चों, इस विश्व पर्यावरण दिवस का निष्कर्ष क्या है? इस पर्यावरण।
की स्थिति को जानना और पर्यावरण को हम किस तरह से उसके दुष्प्रभावों से बचा सकते हैं। हमारे पर्यावरण की स्थिति प्रदूषण और ग्लोबल वार्मिंग के कारण दिन प्रतिदिन गिरती जा रही है। बेहतर भविष्य के लिए, पर्यावरण की सुरक्षा के लिए हमें हमारे देश में पर्यावरण के अनुकूल विकास को बढ़ावा देना चाहिए। तो आइए हम कुछ पोस्टर साझे करते हैं। इन पोस्टर के माध्यम से आप समझ सकते हैं कि एक स्वच्छ पर्यावरण हमारे बच्चों का अधिकार है और हमारा दायित्व। हम किस तरह से अपने पर्यावरण को बचा सकते हैं, किस तरह से हम तीन आर या पांच आर सूत्र का प्रयोग करके अपने पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने से बचा सकते हैं, इसे हरा भरा बना सकते हैं। यह है हमारी पृथ्वी की तुलना कि हमारी पृथ्वी कैसे हंसेगी और हमारे किन कर्मों से हमारी पृथ्वी पर दुष्प्रभाव पड़ रहा है। तो इन पोस्टर के जरिए आप अपने पर्यावरण को सुरक्षित करने के उपाय बता सकते हैं। इसी के साथ आज की कक्षा समाप्त होती है। धन्यवाद।